आइंसिस एकाडमी के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का सौगत है जैसा कि 66 BPSC प्रिलिम्स का एक्जाम 27 डिसंबर 2020 को कंप्लीट हो चुका है और इफ्रेंट कोचिंग इंस्टूट ने आइंसर की भी रिलीज कर दी है आप लोगों ने मैच भी कर ली होगी कटा आप उसमें क्लियर हो रहा है या एक दो कुछन इधर दो भी हो रहे हैं तब भी आपको डणने की जरुवत है नहीं क्योंकि अब जो नेस्ट 67 BPSC का एक्जाम है वह उसमें अभी बहुत टाइम है अगर आप उसकी प्रिलिम्स की तैयारी अभी से करने लग जाएंगे तो टोटली टाइम वेस्ट होगा और यह तरीके से यह आपके लिए यहां पर यह भी बेनिफ्रों हो जाएगा अगर आप अभी दो महीने देखें जब तक कि 66 का मेंस नहीं हो जाता उसके लिए मेंस की तैयारी कर लेंगे तो आपके आने वाले मगर 67 में आपका प्रिलिम्स न मेंस BPSC के लिए कोई भी वीडियो देखनी है तो आप उसी प्रिल्स में सीधे जाकर वहां से देख सकते हैं जैसा कि हम डिसक्स कर रहे थे की जेयस्ट कर रहे थे कि शेक्वाइस सेक्शन वाइज डिसक्स कर रहे थे तो इससे पहले वाले वीडियो जो इंडियन पौलिट है वह discuss करेंगे तो आज के वीडियो में हम जी यस पेपर 2 जो सेक्ष्ट 2 का ऑफ वह कबर करने वाले हैं जैसा कि आपको पता है कि इस सेक्ष्ट में भी आपके फोर कुश्चन्स आते हैं ठीक है उसमें से आपको थ्री कुश्चन्स करने होते हैं प्रते कुश्चन जो है आपका 38 मांस का होता है यानि की टोटल वेटेस कितना हो गया 114 का ठीक है तो 114 का वेटेस रख रहा है बहुत ही ज्यादा वेटेस है इससे पहले हमने इंडियन पॉलिटी के वीडियो में उसका देख लिए था उसका भी 114 मांस का ही वेटेस था तो आज का हमारा जो सेक्षन है उसमें हम डिसकस करने जा रहे हैं इंडियन एकोनॉमी और इंडिया अब इंडियन इसके अंदर हम क्या क्या डिसकस करेंगे इस वीडियो के अंदर वह भी देख लेते हैं इसके अंदर हम डिसकस करेंगे कि इसका स्लेबस क्या है विकॉस बिना स्लेबस के आप अगर किसी भी एक्जाम की तयारी करते हैं तो उसमें सफलता नहीं मिल सब्सक्राइब करने का आइना होते हैं पाथ जो रास्ता होता वही दिखाते हैं उसके बाद हम यह देखेंगे कि यह सोर्सिज क्या होंगे जहां से हम ये Indian Economy and Geography of India को cover कर सकते हैं ठीक है? तो चलिए पहले हम discuss कर लेते हैं Indian Economy and Geography of India इसका syllabus क्या दिया है BPSC ने? जो कि Section 2, GS Paper 2 का cover कर रहा है उन्होंने लिखा हुआ है साफ साफ In the part pertaining to this That is Indian Economy and Geography of India Questions will be put on planning in India इंडिया में जो planning है कैसे होती है? Physical, Economic and Social Geography of India and Bihar Bihar यहां पर लिखा हुआ तो मतलब अब आप Indian Economy कितना बड़ा है? Geography कितना बड़ा है? तो उसमें आपको समझना है और इनके statement को link करके देखना है हमें planning देखनी हैं इंडिया की कैसे? और Geography को से देखना है? Physical, Economic and Social Geography जो चीज कबर करती है वो चीज होनी चाहिए ठीक है? यानि यहां से clarity आजाएगी आपको और अगर अभी हम previous year question में डिसकस करेंगे जब previous year questions डिसकस करेंगे तो एकदम clarity picture clear हो जाएगी कि क्या होनी है? प्लानिंग का मतलब क्या है? इंडिया में प्लानिंग जैसा कि आपको पता है कि इंडिया एक planned economy मिक्स economy है planning प्लस आपका development economy की बात करता है लेकिन आपको देखना प्लानिंग जैसे केई आपको पता है कि economy पहले आपको देखना पड़ेगा कितने टाइप की होती है? दो तरह की होती थी एक तो आपकी थी planned economy और एक थी आपकी capitalistic economy तो इंडिया के अंदर ना purely planned है और ना capitalist है दोनों का मिक्चर है इसलिए इसको कहते है mix economy ठीक है अब mix economy में जब स्टार्ट में 1991 से पहले जो orientation था वो ज्यादा थर planning की तरफ था बट 1991 के बाद जब LPG का concept आया that is liquidization, privatization and globalization तो इंडिया को अपनी economy को वर्ड के लिए open करना पड़ा तो वहां से हमारा जो orientation था वो planned के बजाए capitalistic की तरफ हो गया ठीक है तो हमें यह देखना होगा planning का क्या role है 1991 से पहले और 1991 के बाद क्या हुआ है तो इस तरीके से में planning इंडिया देखनी है ठीक है तो उतना idea नहीं लग पारा कि question किस तरीके से आ सकते हैं बड़ जब हम last के three years के paper discuss करेंगे 65th, 64th और 63rd का तो हमें पूरा-पूरा picture clear हो जाएगा idea लग जाएगा कि हमें आकर इस section में कैसे maximum score get करना है ठीक है तो इस section में हम आगे बढ़ते हैं चले बस हमने discuss कर लिया है अब आगे हम previous year paper question discuss करने जा रहे हैं तो पहले आप अभी जो latest में हुआ 65th का देख लेते हैं कि क्या आया था उसमें question तो पहला question है evaluate यह लिए दिप्रोडक्शन और प्रोड़क्टिविटी ट्रेंड इंडियन अग्रीकल्चर कि सिंस 1991 वाट प्रैक्टिकल मेजर सुड़ बी अडॉप्टेट तो इनहांस एग्री कल्चरल प्रोड़क्शन और प्रोड़क्टिविटी इन बिहार तो इसलिए अब आपको थो प्रोड़क्शन दिया है वह इकोनॉमी इन्होंने क्या कर दी है लिंक कर दी है जो अगर्फी के साथ तो आपको मतलब वह बताने हैं कि आखिर प्रोड़क्शन और प्रोड़क्टिविटी ट्रेंड्स क्या-क्या इग्री कल्चर में रहे हैं सिस 1991 प्रोड़क्शन बढ़ा प्रोड़क्शन होगा उसको बहुत ही अच्छा बनाएंगे लोगों से अलग बनाएंगे तो आपको डिफरेंट यहां पर ग्राप ड्रा कर सकते हो प्रोड़क्टिविटी से पहले इंडिया की एकोनॉमी में क्या थी लोगों के पास मतलब लोग इतना नहीं उगा पाते प्रोड़क्शन कर पाते थी कि वह खुद की ज़रूते पूरा कर पाएं उसके बाद इंडिया सर्प्लस बनना शुरू हुआ इन के सब फूड ग्रेंस और आला गलग जितने भी आपके नौन फूड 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 आइटम्स थे उनमें तो वह आपका एक ग्राफ के तुर प्रोड़क्शन के बात यह करी है उन्होंने साफ साफ तो प्लानिंग के लिए जरूरी है कि जितने भी फाइव यह प्लांस बने हैं उनका टार्गेट क्या रखा गया था अचीव हुआ था कि नहीं बिलो टार्गेट था या टार्गेट से ज्यादा था तो मतलब आपके सारी फाइव यह प्लान है उसके बाद आपका खतम ही हो गया फाइव यह प्लान को इन्होंने अलग नाम दे दिया तो आपका जो प्रोड़क्टिविटी है वह आपको पता होना चाहिए कि हमने टार्गेट क्या रखा था 3.5 का रखा था प्लान में या कितना रखा था 1991 के बाद ही इंडिया की एक बहुत बड़ा मोल लिया था यहां से आपका लपीजी का कॉंसेट लगा था यहां से आपकी इकोनौमी जो है बाहर की इकोनौमी से फाइट करने के लिए क्या हुई थी तैयार हो गई थी तो इन्हें मजबूरी में उस समय खोलना पड़ा था क कि अपने आपको तयार कर पाए कि हम बाहर के मार्केट के जो प्रोड़क्स हैं उनसे कंपीट कर पाए बट लेकिन मजबूरी में इन्हें खोलना ही पड़ा था दबाओ में आकर डबनू टियो से क्योंकि जो भी हल्प मिलनी थी सबसीडी वगरा वह नहीं मिल पा रही थी इस वज़ा से मजबूरी में ले आना पड़ा था तो आपको पता चल गया यहां पर एक सोर्स की आपको यह आपको जितने भी प्लांस हैं उनको आपको बहुत अच्छे से लर्न करना पड़ेगा इनको जिससे आप इसको यूज करके अपना अच्छा बना पाए तो पहला स अब कर ठाइब करना गया तो आपको पता होना चाहिए कि आज के टाइम में मतलब वाधत कश्यों के करने ब्लाट गव्यूंड इनका मतक्रमें और हार में भी यहां बिश्कार एक बताना पड़ेगा की योजना कैसेक पर लिए यह वी वरायटी सीट वहन बहुत की नहीं को चाहरे लिए इस हो Chapel नुकसान पू dism बिहार का बता सकते हो है कि कहाँ चीज़ सीज़ के विधुक्त के हैं मैप और मैप में ऐसके सकते हूं पूल सकते हो। आप बनाओगे एक मैप और मैप में डिसकस कर सकते हो कि किस एरिया में क्या हो सकता है उसके बाद आपका आता है वाराइटी और इनहेंस कैसे कर सकते हैं एक तो आप स्प्रिंकल सिस्टम ले आओ जिससे की पर ड्राप मोर क्राप मिले इरिगेशन क्योंकि बहुत ही इंपॉर सब्सक्राइटी का आपने सीड ही नहीं लिया तो आपको कहां से मतब प्रोडक्ट अच्छा मिलेगा और जो आपका टिलेज होता है जो आपकी कंजर्वेशन होने चाहिए नहीं कि इतना ज्यादा आपने टिलेज कर दिया कि जो आपकी जो इंपॉर्टेंट आपके इंसेक कितना चाहिए नाइटोजन सही से मिला या नहीं मिला यह देखना पड़ेगा और आपके पास फॉर्म जो फॉर्म मैनेजमेंट सॉफ्ट वेवेर हैं वह सही से लग रहे हैं या नहीं यह सारी पॉइंट में अगर आप इसको डिफिनेट वे में डिसकस करोगे तो आपका इसका इंसर बहुत डाइमेंशन में और उपर से आप उसमें मैप का इस्तिमाल कर दोगे तो यह भी पता चल जाएगा कि आपको जोगर्फी का नॉलेज है या नहीं क्योंकि इन्हों ने साब साब सब सब में इंडियन एकोनॉमी और जोगर्फी को लिंक किया हुआ हुआ ह इसका मतलब यह यहां पर आपको एकोनॉमी के साथ साथ आपका जोगर्फी को भी टेस्स करना चाह रहे हैं इसलिए आपको मैप का भी आइडिया होना चाहिए इसमें आपको मैप को इंक्लूड करना होगा इससे आपका जो एंसर होगा और बहुत ही अट्रैक्टिव लगे आपको मैपिंग का इस्तिमाल करना पड़ेगा आपको स्टैट्स दिखाने पड़ेगे ग्राफ का इस्तिमाल करना पड़ेगा जिससे आपका जो एंसर हो बहुत ही प्रोड्रबटिव बन जाए ठीके अब नेसक great अम discuss करेंगी पहल्ला ओंने दिसकशन है कि discuss the relevance of economic planning in India in the post-economic reform era discuss the relevance of economic planning in India in the post-economic reform era in this context explain that how state and market state and market के बारे बोला है can play a synergic role in the economic development of the country तो पहले बहुत ज़्यादा जरूरी है कि 38 मांस का question है तो इसका bifurcation कैसे किया जाए पहलो तो इनका division बहुत ज़्यादा important है तो इसमें दो कुछिन ने पूछे हैं एक तो पूछा है कि discuss the relevance of economic planning in India in the post-economic reform era तो post-economic reform era में आपको discuss करना है कि relevance of economic planning क्या है ठीक है तो यह तो आपको यानि 19 मांस में यह चेक होने वाला है ठीक है और उसके बाद 19 मांस में आपका यह चेक होने वाला है in this context explain that how state and market can play a synergetic role in the economic development of country तो अब 19 मांस में यह होने वाला और 19 मांस में यह होने वाला है अब 19 मांस का हमें यह लिखना है discuss the relevance of economic planning the post-economic reform era तो अब आपका reform आपको पता यह कब आया पुराना question भी उसी पर discuss हो गया और यह वाला मतलब फिफ्ट नंबर जो था ओभी कहीं न कहीं इसी रिफॉर्म एरा यानि रिफॉर्म आया आपका 1991 के बाद जब आपका LPG आया LPG आपको पता ही है liquidization, privatization and globalization sorry तो liberalization, privatization और globalization का बात आया कि क्योंकि 1991 से पहले जितनी भी major industries थी सब आपकी state के हाथ में थी everything was public सब पब्लिक सेक्टर में था सब पब्लिक के हाथ में था प्राइबेट के हाथ में नहीं था उसके बाद आपका liquidization यहीं होता है कि आपको क्या करना है इस्टेट के अंदर जो है चीजे मतलब प्राइबेट के हाथ में भी आपको देना पड़ेगा मतलब तो यहीं से शुरू हुआ कि प्राइबेट इंडेस्ट्री वगारा को भी इसमें production के लिए बोला गया पता है कि जैसे market क्या होगा आपका close नहीं होना चाहिए open होना चाहिए every person के लिए ठीक है तो आपको डिसकस करना है उसके बाद प्लानिंग का कहां तक रोल लह गया पहले planning में सब कुछ जो है government plan करती थी everything was public sector बट 19 जब reform आया तो open करना पड़ा तो इसके लिए आप relevance दे सक लगते हो कि कैसे मतब USSR की economy का नुक्सान हुआ जब सब कुछ state के हाथ में था इस्टेट के हाथ में तो था economy USSR की डाइवर्जन पर आ गई क्योंकि एक तरीके से मतलब market में आपका competition जरूरी अगर आपको पता है कि आप कितना भी work करो आपको उतना ही मिलना है salary आपको सब कु इंसेंटिव कुछ नहीं मिलना है तो एक तरीके से यहां पर लोगों के अंदर जो काम करने की इच्छा होती है और जो product देने की इच्छा होती है वह भी खतम हो जाती है तो planning कि इसलिए कुछ चीज़ें आपको private करनी पड़ती है वैसे उस समय इंडिया का 1991 में इंडिया त इनका इससे जो इनके जो घरेलू market domestic market थी वह पूरी तरीके से खराब हो सकती थी तो इसलिए डर भी था लेकिन कहीं न कहीं इससे फायदा भी हुआ है तो उस समय प्लानिंग को कैसे टर्न किया गया जो पूरी इंडिस्टी पब्लिक के हाथ में थी अब उस पैसा था कहां लगा गया कि सेक्षिन में लगा यह सब चीजें आपको इस वाले कुश्चन में डिसकस करनी पड़ेंगी कि क्या प्लानिंग का रेलिवन से रह गया है इस प्लानिंग का पूरा एक चप्टर डिसकस करेंगे हम इसके बाद तो उसमें हम अच्छे से बताएंगे कि कहां से क्या करना है कैसे इसको पढ़ना है इस कुश्चन को अभी पस एक बेसिक आइडिया इस कुश्चन का ले लेते हैं ठीक है अब आगे है कि इस्टेट और मार्केट सिनर्जेटिक रोल इंद एकोनॉमिक डेवलेमाट अपकर्टी अभी जैसे कि मैंने बताया कि अगर सब कुछ पब्लिक के हाथ में हो जाएगा और पब्लिक ने फिक्स कर दिया कि आपको इतनी सैलनी मिलनी है मतलब कोई चाहे अच्छा काम कर रहा हो चाहे बेकार काम कर रह जाएगा यहां पर काजे से एक ही बंदा सब कुछ प्रोड़क्ट बना रहा होगा तो कोई कंपटिसन नहीं होगा अब जब मार्केट भी इसमें अपना रोल प्ले करने लग जाएगा तो कंपटिसन की भावना आएगे और कंपटिसन जो होता जब कंपटिसन होता तो और आया मार्केट भी बने और मार्केट से भी रोल शुरू हुआ तो यह सब चीजें आपको इसमें डिसकस करनी होगी अब अब जादा कुछ निसकेट अभी बस कुछ नो समझ रहें हैं और कैसे चलना है और कैसे अच्छा मास गिर करना उसी पर जज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि अभी हमें तीन प्र डिसकस करने हैं जादा डिसकस करेंगे तो वीडियो काफी लंबा बन जाएगा अब इस ने निव डिफनेशन ओफ माइक्रो इसमाल और मेडियम इंटरप्राइज कि रिकट क्रिकली एवल्यूएट इडी डी डॉल अप MSME बूस्टिंग इंडस्ट्रियल ग्रोथ अनिसोरी इस सक्सेज ओप आत्म निरयबर भहरत अभियान इनडिया जैसे कि आपको पता है मही में मई में ही गवर्मेंट ने क्या किया था आत्म निर sorta भारट अभियान लौंच τιौश की और उसी के साथ ही इसम्हों ने जो माइक्रो के लिए स्मॉल के लिए और मीडियम के लिए तो आपको पहली बात तो यही नया डिफनीशन आपको याद होना चाहिए क्योंकि नए योजना लॉंच हुई थी और बहुत दिनों बाद यह डिसकस हुआ था तो मतलब इतने सालों के बाद यह आपका नया सीलिंग ब बहुत बड़ा रूल था तो एक तरीके से आतने अभियान के साथ ही इस डिफनीशन को भी चेंज की गई थी इसलिए जो पहला पाट है तो सीज़े सीदर डिफनीशन ही है अगर आप इसको लिख देंगे तो अराम से जितने भी मांस का यह होगा अगर आपका सही है तो पुरे पुरे मांक्स मिलने की पुरे पुरी चांस अग्दम मैहितमेटिक्स की तरह ही है क्योंकि पूरा डिफनीशन गर डिफनीशन लिख दिया तो ज़ुझा तो पुरा पुरे नंबर और गलत हो गया तो कुछ भी नहीं मिलेंगे ठीक है अगले आगे कह रहा है क्रिकली पूस्तिंप भ्रो दंट्ध वासी क्या रोल हो सकता वी इस को बिट के दोर में सब्सक्राइब開एंट क्या कर सकते हैं इसमें। पूरा आपको समझ में आ रहा है आप इसको लिख सकते हो असानी से अब नेस्ट कुछन देख लेते हैं वाटर दी में कंस्टेंस इंदी रैपिड एकोनामिक डेवलप्मेंट आ बिहार अब क्या क्या रुकाओटे आ रही है जो के बिहार के को लाओड में आरही है उनको आपको इसमें देखना था इस कुछेटम में तो इसमें है नोगे और अगर वहां का डवलप करेगा और स्थे अगर हम अगर हम मैनुफैक्ट्रिंग इंडस्ट्री को लिंक करेंगे दिर हमारा चीजे आपका जोगी डेवलोपमेंट में आगे बढ़ेंगे तो इसमें देखना पड़ेगा कि अग्री कल्चर बेस एकोनोमी है तो इग्री कल्चर में क्या-क्या रुकाउटे आ रही है फ्लड बार बार परेसान करता इरिगेशन की अच्छी बेवस्ता नहीं है यह बता सकते हो आ ना पर बनाना कि आप चिपस की अंडर्स्टी लगा सकते हो इंडर्स्टी ना लगने का सकता है रोड्स सब्सक्टाइब है रही है यह तो सारी थुकाउटे यह बता सकते हो और इसमें मैप कभी इस्तेमाल करोगे तो आपका एंसर जो होगा वह बहुत अच्छा बन तो यह सब डिसकस करने के लिए हम इसका मैटरियर प्रवाइड करा देंगे और योजना की मदद ले सकते हैं क्योंकि योजना भी बहुत अच्छे से यह सब डिसकस होई रहती हैं वह आट के लिए वहां से उठा लेंगे ठीक कुश्चन आपको समझ में आ रहा होगा कि मतलब क्या डाइमंस है अगर इसमें आप टूदे परिंट के नहीं पड़ोगे तो मेंस की तयारी में आपका कुछ भी नहीं होन दो मेंस में आपको बहुत ही लोग यहां बहुत गाइडेंस बहुत कम उपलवद है कोई भी में स्टूडेंट की तरह स्टूडी करना है ना कि लगे लगे हुए लगे हुए और कुछ भी नहीं हो रहा है तो देखिए प्रीवेस यह पेपर सबसे बड़ा आइना होता है उसको सब कुछ मानना है और उसके हिसाब से त्यारी करनी है देन आप देखोगे कि आपको मेंस की एक आगे बढ़ते हैं अभी हमने 65 विप्यसी मेंस के पेपर को डिसकस कर लिया है अब हम डिसकस करेंगे 64 का 65 में जितना ही इवेलियर्टिव आया था उतना ही सिंपल कुस्चन 64 में आया था सीधे इन्होंने क्या दिया किटकली एक्जामिन दी नीड आफ फूर्ट अच्छे पईंट्स क्या है क्या तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि कैसे अवलेबल कर आजbacks आए込कर जाते हैं फिर ऊसके बाद प्सी कि थूर। इसBut 2005 कर सोंकर है को समय, मतलब वहां इस से प्लानिंगाई यह से प्लानिंगे नहीं था नहीं नहीं होगत तो फिर जरूबट क्या थी पीडियूसुट्टीए तो स考त में इंडिया में एंडिया जैसा कि मिक्सिको नॉमि है और अम नैंटीनाइटीवन से पहले इसका जो ओरियेंटेशन था मोर ओरियेंटेशन टुवार्ज सोसिलिस्टिक था जो कि आप ज्यादा कैप्टलिस्टिक की तरफ ओगया है ठीक है तो इस तरीके से आप इसका सिंपल कुस्टन है आप इसका सिंपल लिख से तो कुस्टन समझने में भी कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं नेस कुस्टन यह भी बहुत ही सिंपल इन्होंने सीधे कुस्टन पूछ लिया इक्स्प्लें दी रॉल आप डवलू टी यू इन कंटेस्ट आप इंडियन एकोनॉमी डवलू टी यो क्या है वट्टेड आउग नाजेशन क्या कहता है सबसीडी को बा सब्सक्राइब ने कहा हुआ उस समय डवलू टी यो ने कई इस पे रेस्टिक्शन लगाया थे इसलिए उस समय कुस्टन आया था कहीं ने कुस्टन जो है करेंट से लिंक करके ही अपना कुस्टन बना रहे है और प्लस लेकिन यह तो चीज के लिए रहे कि यह अपने उस प आप पाट हो जाएंगे तो इसी को डाइमेंशन में देते हुए इसको बता सकते है ठीक है ने कहीं जो यह है इकोनामी वाला जो सेज्टन डा से लिंक है रहा है । रहा है करेंपन जो चीजे चर्चा में होगी तो यह हम इस लिए डिसकस करने हैं कि हमें इस बार कौन सा पॉइंट करना होगा क्या चीज ज्यादा इंपॉर्टन हो सकती है जैसे 65 में माई में आया था आपका भारत अभियान की बात हुई थी और वही कुछ चना आ गया कुछ भी ऐसा कुछ खास नहीं हो तो हो सकता कि जिससे रिलेटर आएगा जो तुम्हारे इंडियन एकोनामी को इफेक्ट कर रही है उससे रिलेटर कोई और कुछ उसने बात कही है तो उसको उससे रिलेटर चीजें पढ़ना बहुत जरूरी है ठीक है इससे हम यह आइडिया सारा कहां है प्लानिंग से ही खेल ला है इसलिए प्लानिंग कौन करता है कैसे होता है प्लांस फाइब यह जितने भी आए हैं उनका टार्गेट क्या रखा गया था क्या प्लानिंग की गई थी किसने बनाया था प्लांस ट्रॉक्टर उसका मूवमेंट सोसिलिस्टिक की तर तो अगर यानि कि आपको अपने जो फाइव एर प्लांस इतने भी 12 हैं और इस समय जो चल रहे हैं वह सारा आपको पता होना चाहिए ठीक है इसका इसलिए हमें यह तो करके जाना ही है यह करके गए अगर प्लानिंग अच्छे से तो कम से कम हमारा एक कुष्चन तो 38 मास का प पूरा पूरा नंबर मिलना ही है अब नेस कुष्टन डिसकस करते हैं यह है आपका अनलेस दी ग्रोथ और पॉपलेशन इस चेक्ड इंडिया दी इकोनॉमिक डेवलेप्मेंट कैन नौट बी ज़र्ज इन इस ट्रू परस्पेक्टिव कह रहा है कि अगर पॉपलेशन ग्र पॉपलेशन इसी तरीके से बढ़ती रही है तो जो इंपक्ट इंकम पर होना चाहिए था वह उस लेबल में नहीं हो पाएगा इसके लिए आपको पॉपलेशन का अपना स्टैट दिखाना होगा आपको अपने जीडिप का स्टैट दिखाना होगा कि उस रेस्पेक्ट में पॉपलेशन बढ़े रहा है उस रेस्पेक्ट में इंक्रीज हो भी रही है या नहीं हो रही है तो इकोनामी वाल जो यह सेक्शन टू है इसमें आपको ग्राफ स्टैट की बहुत ज़्यादा जरूरत है बिना स्टैट के आपके कुश्चन में कोई भी वेटर नहीं आएग आप तो वहां पर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे तो प्लानिंग कर दो यह बार-बार जिक्रू हो रहा है प्लानिंग का उसके लिए फाइव यह प्लांस जो यो उजना चल रही है उसके बाद उसके लिए इकोनामिक सर्वे बजट से हम चीजें ले सकते हैं ठीक है अब हम सिस्टी फोर्थ कब डिसक्स कर लिया है अब डिसक्स करेंगे सिस्टी थार्ड में क्या क्वेश्चेंस आये थे ठीक है सिक्स नमर देख लेते हैं प्रेजेंट ली हाइलाइट दी मेजर प्रॉब्लम्स आप इंडियन एग्रिकल्चर और सजेस्ट वे टू रिमूब देम डि पर ही कुछ से बना रहे हैं एक प्रॉब्लम क्या है उसको इंप्रूब कैसे कर सकते हैं प्रोग्राम क्या चल रही है तो मतब एक रिकल्चर इनका बहुत ही अच्छा टॉपिक है यानि आपको एक्री कल्चर को बहुत अच्छे से पढ़ना होगा आप याश्मज में आ रह सब्सक्राइब कर रहे हैं कितना आसान चीजें हो जा रही है कि इंडिया निगरी कल्चर से कुछ्चन आ रहा है मेजर प्रॉब्लम क्या है इंडिया निगरी कल्चर की वह बतानी है आपको और कैसे आप उसको रिमूब कर सकते वह बतानी है आपको मेजर प्रोग्राम क्या और यह कहीं किसका पाथ है जोह सोसल जोगर्फी का पाथ है क्योंकि समाज से रिलिटरास समाज की एक समस्षा ही हो जाती है तो डिफ्निटीच पर कितनी कमिटी बनी हुई है कब से कमिटी बन रही है पबटाना होगा जो इस मिन UP बनागी कमिटी बनी होई तनी हो गया थी है किस ने लिए ए आपको सब आपको मतलब पता होना चाहिँ दिसी वह पांच चीमिटी जो भी बनी है तेंदुलकर हो गया आपका अलग कमिटी हो गया आपका ठीक है सारी कमिटी का आपको जिक्री करना होगा और किसने क्या डिफिनीशन दिया था वह बताना होगा कितना अच्छा कुछ नहीं आपका हो सकता है गया चीज दिए अच्छे से पढ़ना कि प्रॉल्म्स क्या है कहां मेजर अगरी कल्चर के लिए काई सी डिया जा रहा है इसका पूरा मैप का बना होना चाहिए आपका होने पर पर बहुत बड़ी समस्या भी यह फूड फॉर ऑल की बात हो रही है यूए उन तक यूनाटर नेशन भी इसके बारे में बात कर रहा है तो यह आपको मतलब पावाटी सेक्षन भी अलग से करके जाना होगा इसके लिए जिसनी भी पावाटी की कमिटी बनी है सारा उनका और यह सब आपका एक नोर्स मना होगा आप डेली रिवाइस किये रहेंगे तो डिफिनिटली आप जाएंगे और एक्जाम में तुरंद वहां पर लिखके चले आएंगे और डिफिनिटली 38 में से बहुत ही मैक्सिमम मास्क गिर कर पाएंगे इवन आप 30 तक जा सकते हैं अ एरिया एक्स्प्लेइन में की इंडस्टी ऑफ इंडिया ठीक है तो बतानी है कि जो इंडिया की मेजर लाज स्केल इंडस्टी है वो कुछ एरिया में ही क्यों रुकी हुई है तो आपको पता होना चाहिए कि इंडस्टी आखिर कोई लगाता क्या है क्या चीज देखे तो बाखते है और डिकिा आपकी ऐडिया compelled पहाँ सेकेलरा नहीं है यह भी तो आपका टांस्पोटरेंश संग चाहिवा ज्यादा पकर सेट्प करते हैं सारा आप डिस्कस कर सकते हो फस पार्ट में और बता रहा है कि कुछ जोगरिफिकल एरिया में हैं क्यूं है और इन ही का जो डीजन है जिस बेसिस पे इंडिया बनता है उसी बेसिस पे जहां पर यह सारी फैसिलिटी अबलेबल होंगी आपकी इंडिस्टी वहीं पर सट होगी जहां पर यह सारे जोगरिफिकल डिस्टेंस नहीं होंगे ठीक है इसलिए उस एरिया में होगी उसके बाद आपको में की इंडिया की बता देनी है क्या होती है आरने स्टील इंडिस्टी है टेक्स्टाइल इंडिस्टी है जूट इंडिस्टी है सुगर सीमेंट पेपर पे अराम से अगर आपको knowledge है इसमें कि इंडस्टी का लगाने का criteria क्या होता है तो आप अच्छे से explain कर पाऊगे और यह किसका पार्ट हो गया देख रहे हो आप स्लेबस से कैसे link है एक दम स्लेबस से डेवियेट नहीं हो रहा है स्लेबस में उन्होंने एक वाट लिखा था physical geography तो मतलब स्लेबस में ही अपना कहीं न कहीं घूम फिरकर स्लेबस से ही question आ रहा है तो आप स्लेबस के बहां नहीं जाईए बिल्कुल भी और स्लेबस में रहके बहुत ही कम टाइम में बहुत अच्छा तयारी कर लेंगे आप अगर आप का टाफ पे भी हैं तब भी आप डिफि कर लेंगे उसके बाद काई से इनको कवर करना है वह भी डिसकस करेंगे ठीक है पहले हम सारा स्लेबस सारे सेक्षन का कि क्या है इससे आपको भी आडिया लग जा रहा होगा और आप डिविएट भी नहीं होंगे आप खुझ से भी इस्टेडी अप जैसे आपने पॉलिटी क्या हो सारी나Pod यह क्या क्या कर सकते हैं उव चलना हिएं इंडिया लेज पर कर सकते हैं। कोई उस पर नहीं ला रहा है वीडियो तक आप भी लेड़ाइब आपको समझ में आ जा रहा होगा इन वीडियों से कि आपको करना क्या है और आपको फिजिकल जोगर्फी के अंतर आता है इंडस्टी इंफ्रास्रक्ट्टर कैसा है इंडस्टी सेट अप करने के लिए क्या च मेजर मिलनरस नोग निंडिया की इंडिया की प्लेश्य पालिसी समय आउई इसलिए लिए ताइसलिए कुछ ने पूचा बट कि यह चीज जानना की मिलरा है कभी भी आ सकता है कहीं भी आप इसको लिए सकते हो गर कोई कुछिछन आता है या डेवलोप्मेंट कैसे मिनलस कर सकते हैं उसमें तो आपको पता होने चाहिए तो पहले आपको डिटेल ने पताना हो का मेजर मिनलस इंडिया में क्या है कोल है फोर्थ राज़ेस रिजर्व वर्ड है हमारे पास आरन और है मैगनीज और का 7th largest reserve हमारे पास 2013 के कार्डिंग हमारे पास माइका बाकसाइड में इंडिया इंडिया 5th largest reserve है ठीक है क्रोमाइड है यहां नेचरर्वल गैस पाई जाती है यह डाइमंड है लाइमस्टोन है थोरियम है तो मिजर आपके जो मिनलस यह सब हैं आपको डिसकस करने होंगे और अगर आप मैप बना सकते हो इंडिया में बना के बटा सकते हो जिए कंटिविशन क्या है इसका मिनिर्स का बहुत ही ज़्यादा का इसको बता सकते हो कि कैसे मिलन से इनका हम by product manufacturing में कहां यूज करते हैं steel plant में कैसे यूज कर सकते हैं जो मैंने major industries की बात करी थी पिछले question में कहीं यह link हो गया तो मतलब linking की power आपके अंदर होनी चाहिए अगर आपके पास नोस बना होगा ठीक से revision होगा तभी आप link भी कर पाओगे क्योंकि एक question देख रहो एक question से link दूसरा question है अगर एक बार आपने industry major large scale industries पढ़ी क्योंकि आपको पता है कि हमारा economy के तीन सेक्टर है primary sector secondary sector and tertiary सेक्टर primary sector के अंदर आपका क्या आता है अगरीक अगरी कल्चर आता है बैसिकली इसी चीज़ों जो डायटली नेचर से रिलेटर हो डावनेचर से रिलेटर क्या है आपके मिल्राल है और है अगरी कल्चर जो और यही जो आपके primary sector के जो constraints होते हैं वही secondary sector के लिए यानि मैन इंडेस्टि आ गई तो फ्राइमरी सेक्टर का ही डेवलप्मेंट क्या है करेगा कि तो करेगी तो करे और जादाव करें गई। तो यह आपका मतलब यह बेसिक जो होगा आपका primary sector secondary और tertiary sector यह आपको help करेगा आपके answer writing में तो यानि कहीं ने कहीं industry जो है agriculture से related है और culture जो है agriculture जो है आपका इंडस्टी से related है और service sector इन दोनों को merge करता हुआ है जुन दोनों को ही Services provide करता है primary sector और secondary sector को तो आपके जो interlinking होगी वो आपके answer writing में बहुत ज़्यादा मदद करेगी और बहुत अच्छा mask गिट करने में आपको मदद मिलेगी तो इसी तीन महीने की तयारी के अंदर अगर आपने syllabus जैसे मैंने आपको बताया कि उस तरीके से आप चलोगे चलोगे उसके एकॉर्डिंग तयारी करोगे प्रीवियस यह पेपर की हेल्प लोगे यह नहीं कि कुछ भी किसी ने बताया आप पढ़ना शुरू हो गए ऐसे तो पढ़ने कि न्युक्त प्रिलीम्स के लिए बहुत सारे आपको मिल जाएंगी तो आप kई आन सबस्के कए आपको इनसिस दो ऊपको लुक्त के उसके साथ सरा मेंन करता अट कrukए मिए वनुल FC चैंस करगके हैना, एक बशकते हैं सब्सक्राइवियों तो अभी हमने paper 2 का section 1 इसे पहले discuss कर लिया था section 2 अभी discuss कर लिया यानि 114 मास का उसे पहले discuss किया था 114 मास का आठ discuss कर लिया more than half paper 2 discuss हो गया है अब यही science tech का portion रह गया अगले वाले वीडियो में हम science tech भी discuss कर लेंगे तो आपको एक idea लगो इस तरीके से आप अपने तयारी को align करें ठीक है हमारी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और इस तरीके से हमारी वीडियो को प्यार देते रहें लाइक करें सेयर करें सब्सक्राइब करें हम आपका मेंस की तयारी में पूरी पूरी मदद करेंगे